रवी प्रदोश व्रत कथा और वे कहने लगे कि हम तुम्हें मारेंगे नहीं तुम अपने पिता के गुप्त धन के बारे में हमें बतला दो बालक दीन भाव से कहने लगा कि बंध हो हम अध्यानते ही दुखी दीन हैं हमारे पास धन ही कहा है तब चोरों ने कहा कि तेरे इस पोटली में क्या बंधा है बालक ने निसन कुछ कहा कि मेरी मा ने मेरे लिए रोटिया दी है यह सुनकर चोरों ने अपने साथियों से कहा कि साथियों यह बहुत ही दीन दुखी मनुश्य है अता हम किसी और को लूटेंगे इतना कहकर चोरों ने उस बालक को जाने दिया बालक वहां से चलते हुए एक नगर में पहुँचा नगर के पास एक बर्ग का पेड था वह बालक उसी बर्गत के व्रक्ष के चाया में सो गया उसी समय उस नगर के सिपाही चोरों को खोजते हुए उस बर्गत के ब्रक्ष के पास पहुँचे और बालक को चोर समझ कर बंदी बना राजा के पास ले आए। मन ही मन अपने पुत्र की कुशलता की प्राथना करने ลगी। भगवन शंकर ने उस ब्रामडी की प्राढशना स्विकार कर ली। उसी रात भगवन शंकर ने उस राजा को स्वपन में आदेश दिया कि वह बालक चोड नहीं है। उसे प्राताकाल चोड़ दो अन्य था तुम बालक ने अपनी सारी कहानी राजा को सुनाई। जिससे कि वे सुख पूर्वक अपना जीवन वैतीत कर सके। इस तरह ब्राम्हण आनंद से रहने लगा। शिवजी की दया से उसकी दरिद्रता दूर हो गई। अता जोगी मनुश्य रविप्रदोश का व्रत करता है। वे सुख पूर्वक और निरोगी होकर अपना पूर्ण जीवन वैतीत करता है। बोलो हर हर महादेव।